BJP के तीन योगी, एक योगी आदित्यनाथ तो उत्तर प्रदेश वाले, बाकी कौन से दो योगी? अभिषेक।
देखिए, BJP ने किस तरीके से अपनी जूनियर लाइन को खड़ा किया और एक बात आपको कहते हैं कि घर का अभिभावक बुढ़ापे में तभी खुश रह पाएगा जब उसके बच्चे या उसके जूनियर या उसके परिवार के बाकी सदस्य अच्छा काम करते हैं। समाज की परंपरा सब जानते हैं, जिनके बच्चे सेटल्ड हैं और जिनके बच्चे सामाजिक हैं। कई लोग सेटल्ड होने के बाद माँ बाप को रख देते हैं आश्रम में, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। जो लोग सेटल्ड भी हैं, जो अपने माँ बाप की इज्जत भी कर रहे हैं और खुश भी रख रहे हैं। देखिए BJP ने कैसे सेकंड लाइन खड़ी कर दी। यूपी में योगी आदित्यनाथ के भरोसे BJP चमत्कार कर गई। आसाम और पूर्वोत्तर के राज्यों में एक योगी और हैं जिनको जूनियर योगी कहा जाता है या जिनको शाह का विकल्प कहा जाता है, himanta biswa sarma, जिनको पंजाब में भेजा गया, जिनको बंगाल में भेजा गया, जिनको मणिपुर में भेजा गया, सिक्किम में भेजा गया, आसाम में भेजा गया, हर वो राज्य भेजा गया जहां लोग उनको सुनने के लिए आ रहे थे। क्योंकि यूपी में जैसे माफियाओं पर योगी का बुलडोजर चला, वैसे आसाम में मदरसों पर बुलडोजर चला। और दोनों नेताओं ने यह साबित करके दिखाया कि अगर कोई एक बड़ा पॉलिटिकल, कोई बड़ा वोट बैंक है और वो गलत कर रहा है तो हम उस पर एक्शन ले सकते हैं। दो हुए। अब एक तीसरे योगी भी हैं जिनकी कहानी शायद अभी हिंदुस्तान के 95 या 99 परसेंट लोग नहीं जानते।
लेकिन अब इस चुनाव के बाद वो तीसरे योगी की खूब बात होगी अभिषेक।
चुनाव के बाद नहीं, चार तारीख को उस योगी को आप दिल्ली भी देख सकते हैं। उन्होंने जो किया है वो बहुत ही करिश्माई है। और वो इसलिए करिश्माई है कि BJP के इतिहास में चाहे वो अटल युग रहा हो, चाहे वो आडवाणी युग रहा हो या फिर जनसंघ का युग रहा हो, जहां BJP पाताल में थी वहां पाताल से निकालकर BJP को कम से कम जमीन पर लाने का काम annamalai ने किया है। BJP के तीसरे योगी है तमिलनाडु के पूर्व IPS annamalai, जिनका अंदाज ये साफ कहता है कि तमिलनाडु के भीतर BJP जिंदा हो गई। तमिलनाडु को समझने के पहले इस कल्चर को समझना पड़ेगा कि तमिलनाडु में annamalai की जरूरत पड़ी क्यों BJP को।
अभिषेक अगर ये कह रहे हैं उससे पहले एक लाइन की अगर तमिलनाडु में वो होने जा रहा है जो exit poll बता रहे हैं अभिषेक, तो भारतीय राजनीतिक इतिहास की मौजूदा तात्कालीन समय की यह सबसे बड़ी घटना होने जा रही है अगर तमिलनाडु में BJP वो कर रही है जो exit poll बता रहे हैं।
देखिए, तमिलनाडु को राजनीति का एक रास्ता दिखाने वाला राज्य कहा गया हमेशा से। मायावती के साथ बहुत बाद में घटना हुई, जो घटना हुई थी, जो गेस्ट हाउस कांड हुआ था, उसके चार साल पहले ही, पांच साल पहले ही जयललिता के साथ सदन के भीतर साड़ी वाला कांड हो गया था। जो जो अरविंद केजरीवाल मुफ्त रेवड़ी की राजनीति दिल्ली में बैठ के आज कर रहे हैं, उसका जो हेडमास्टर बैठा था वो तमिलनाडु में बैठे थे करुणानिधि। और करुणानिधि ने जो राजनीति सेट की वो राजनीति आगे आगे बढ़ाई जयललिता ने। जयललिता ने कहा कि आप टीवी बांटेंगे तो मैं साड़ी बांटूंगी, तो वहां से तमिलनाडु की परंपरा शुरू हुई। जैसे यूपी में मायावती और अखिलेश यादव या मुलायम सिंह यादव ने अलग अलग समय पर राज्य पे कब्जा किया, सेम डीएमके और एआईडीएमके के बीच हुआ।
वैसा ही वहां होता रहा, कभी डीएमके कभी
ठीक है, अब उनके बेटे आ गए स्टालिन और ये वो, अब वही परंपरा चल रही है और इसी तरीके से आगे बढ़ती रहेगी तमिलनाडु के भीतर। बी
जयललिता के बाद जाने के बाद वो वैक्यूम जो क्रिएट हुआ ना, वो annamalai ने भर दिया है क्या?
नहीं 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 नहीं, जयललिता के जाने के बाद BJP कुछ नहीं कर पाई खास। BJP लेकिन काम कर रही थी नीचे बैठकर कि तमिलनाडु में भी हम अपना जनाधार बढ़ाए। annamalai को एक विकल्प के तौर पे खड़ा किया गया, जैसे किरण बेदी की छवि है, ठीक वैसे ही छवि annamalai की है। देखने में बहुत ही आपको लगेगा कि किसी, अ, साउथ फिल्म के एक बड़ा सिंघम सा कोई ऑफिसर है। लुक, सोच, काम, पढ़ाई लिखाई और नरेंद्र modi की लीडरशिप के भीतर एसमैन बन के काम करने की जो क्षमता है, जो उन्होंने अन-, चूंकि देखिए नेता कौन होता है, अरविंद केजरीवाल को मैं नेता नहीं मानता। क्यों नहीं मानता हूं? क्योंकि जब आपके नाम के आगे जोड़कर लोग कार्यकर्ता आपके साथ ना खड़े हों, मतलब वो अमिताभ का, अमिताभ का डायलॉग है ना कि जहां मैं खड़ा होता हूं वहीं लाइन खड़ी हो जाती, वहीं, वहीं से लाइन शुरू हो जाती है। annamalai वही है, जहां annamalai खड़े होंगे, मैं ये नहीं कहता लाखों लोग खड़े होंगे, पर इतने जरूर खड़े होंगे कि तमिलनाडु में BJP लाइफ में जितनी सीटें जीती होगी एक ही बार में जीतने जा रही है।
अभिषेक, ये जो चर्चा हो रही है ना कि modi जी 400 पार होंगे, नारा हुआ, लेकिन बावजूद इसके अगर तमिलनाडु में वो होने जा रहा है कि जो exit poll दिखा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि modi का 400 का नारा एक तरफ और तमिलनाडु का चमत्कार एक तरफ, ये दोनों समानांतर समझिए।
चूंकि तमिलनाडु के भीतर बहुत भारी संख्या में यूपी बिहार के लोग रहते हैं और वहां Hindi का विरोध बहुत चरम पर है। BJP Hindi का विरोध कर नहीं सकती और Hindi के पक्ष में बहुत धीरे-धीरे वहां पे काम करती है। annamalai के नाम पे जो यूपी और बिहार के लोग वहां पे काम कर रहे थे, उन्हें यह संदेश गया कि नरेंद्र modi ने annamalai का हाथ पकड़ा है तो हम इन पे बिलीव करेंगे। वो यूपी बिहार के जो कर्मचारी या फिर जो, जो, जो ऑफिसर रैंक या जो जिस, जिस भी रैंक पे लोग काम कर रहे थे, वो उस रैंक पे जाके उनको समझने की कोशिश की और annamalai में एक ट्रस्ट पैदा हुआ। annamalai को इसीलिए बहुत वोट मिला। प्रकाश भाई,
और दर्शकों एक चीज, लास्ट चीज बता रहा हूं, दर्शकों एक चीज, आपने भारत जोड़ो की बहुत यात्रा का जो बहुत चर्चा सुना होगा लोगों ने, लेकिन annamalai पिछले 3 साल से पूरा तमिलनाडु खुद घूम रहे हैं अकेले, पूरा कार्यकर्ताओं के साथ।
मैं आपको इसमें वही बात बता रहा था कि annamalai ने सबसे ज्यादा जो प्रयोग किया वो तमिलनाडु के कल्चर के साथ साथ वो यूपी बिहार के लोगों से भी मिले। देखिए क्या होता है ना, माहौल अगर आपने सेट कर दिया तो चुनाव आपका हो गया।
अभिषेक, इसमें इसका रोल कितना मानते हैं जो तमिल संगम हुआ बनारस में, या आपने देखा तमिल का जो सेंगोल जिसको कहते हैं कि तमिल संस्कृति का एक सिंबल, उसको प्रधानमंत्री ने संसद में स्थापित कर दिया, तो इन सब चीजों का भी एक तमिलनाडु के अंदर एक मैसेज गया तमिल पीपुल्स के अंदर कि भाई BJP को एक मौका यहां जरूर मिलना चाहिए।
दो चीजें, मैं तीन चीजें जोड़ता हूं इसमें। पहली चीज है कि दो बार तमिलनाडु ने या फिर ब-, साउथ के राज्यों ने नरेंद्र modi को डिनाई किया।
भाई आप भी तो चावल खाते हैं, इधर भी लोग चावल खाते हैं, थोड़ा बहुत फर्क हो सकता है। आप आप कुछ और खाते होंगे खाने में, कोई और सब्जी पसंद करते होंगे, हमारे यहाँ कोई और सब्जी पसंद की जाती होगी। तो जब दो बार जनता ने डिनाई कर दिया और तीसरी बार जब तमिलनाडु में annamalai के साथ नरेंद्र modi गए और जो मंदिरों पे उन्होंने काम किया, खासतौर से मंदिरों को लेकर, उसका एक बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। आपने देखा कि कैसे वो द्वारका गए, कैसे वो तमिलनाडु में गए, कैसे वो कन्याकुमारी में गए। ये जो हुआ तो लोगों ने अब एक और धारणा साउथ में, मैं ये चीज़ अगर कहूँ हो सकता है बहुत से लोग सहमत होंगे या नहीं होंगे, पर मेरा एक पॉइंट पर यह भी मानना है कि BJP को इस बात पे भी वोट मिला क्योंकि साउथ योगी आदित्यनाथ को एक विकल्प के तौर पे देख रहा है और योगी वाली स्टाइल को चाहता है कि साउथ में भी लागू किया जाए। और तमिलनाडु के भीतर BJP ने जो annamalai का विकल्प तैयार किया वो कुछ उसी तरीके का विकल्प है। अब मैं अगर आपको मैं
अच्छा, आप हम लोगों ने तीनों योगी की जो बात की है ना, योगी आदित्यनाथ हो या himanta biswa sarma हो या annamalai हो, ये तीनों के तीनों नेता जो भी इनका विचार है, जो भी ये सोचते हैं, ये बिल्कुल क्लियर है, कोई पर्दा नहीं रख रहे हैं बीच में, एकदम कट टू कट बातें करते हैं। अगर योगी आदित्यनाथ को कुछ कहना है वो सीधा कहेंगे, अगर himanta biswa sarma को कुछ कहना है तो बिल्कुल सीधा कहेंगे। और यही बात annamalai में भी है। तो ये जो सेकंड लीडरशिप एक तरह से BJP के अंदर जो खड़ी हो रही है, ये तो बिल्कुल हार्ड हिंदुत्व वाली है अभिषेक।
देखिए, सिर्फ तीन नाम मत गिनिए फिर इसमें, आप जो नए तीन राज्य के मुख्यमंत्री बनाए गए आप उनका भी नाम गिनिए। मोहन यादव को आप देखते हैं?
ये सब नए स्कूल के नए विद्यार्थी, थोड़ा समय लगेगा ना, थोड़ा समय दिया जाए अभी।
ना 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 मैं नहीं मानता हूं। मोहन भागवत बहुत ही ज्यादा डीप हिंदुत्व को समझते हैं और मोहन यादव के पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है। मोहन यादव को चीफ मिनिस्टर बनाने के पीछे मात्र दो तीन वजहें थी। पहला कि पुष्कर सिंह धामी की तरह नया चेहरा, दूसरा कि उनका जो पारिवारिक संरचना है, उनके जो बच्चे हैं वो बहुत ही मतलब राजनीतिक राजनीतिक भौकाल के शिकार नहीं है, बहुत ही संस्कारी परिवार है और राजनीति में बहुत स्थापित है। तीसरा, मोहन भागवत मोहन यादव उज्जैन से आते हैं और वो बहुत ही मतलब योगी वाले लाइन पे काम करते हैं और इसीलिए उन्होंने करके दिखा भी दिया। मोहन यादव जब चीफ मिनिस्टर बने मध्य प्रदेश के, तो दिसंबर 2023 में एक आदेश जारी किया गया कि सब लाउड स्पीकर हटा दो। चुनाव की वजह से वो दोबारा बैठक नहीं कर पाए। बीच चुनाव उन्होंने बैठक की कि ये लाउड स्पीकर हटे क्यों नहीं धार्मिक स्थलों से। तो वो वो जो जो कैडर है ना BJP का जो ऊपर बैठा हुआ है, वो ये देख लेता है कि annamalai कौन है, मोहन यादव कौन है, himanta biswa sarma की इज्जत क्या थी कांग्रेस में, उनका बयान क्या था जब वो बाहर निकले थे कि राहुल गांधी ने उसी प्लेट से हमें बिस्कुट ऑफर किया जिससे वो अपने कुत्ते को खिला रहे थे।
जिससे वो अपने कुत्ते को खिला।
तो भाई आप एक बात बताइए,
और himanta biswa sarma वो लीडर जो पूरा नॉर्थ ईस्ट उठा करके कांग्रेस की झोली में रख सकता था।
नॉर्थ ईस्ट पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की पूरी चाबी उनके पास है।
पूरी रिपोर्ट है उनके पास, जब चाहे तब उनको BJP आगे कर दे पश्चिम बंगाल में, आप देख लीजिएगा। तो BJP जो योगी पैटर्न पे काम कर रही है, क्लियर हिंदुत्व वाली जो क्वालिटी है। और एक चीज और याद रखिएगा, इसमें एक चीज और जोड़ देना होगा, हिंदू हिंदू या हिंदुत्व का नारा पीटने से या बोलने से तो आपको वोट नहीं मिलेगा, आपको विकास भी चाहिए। और विकास तो दिख रहा है जो योगी मॉडल है, जो योगी मॉडल है वो चाहे कानून व्यवस्था में आपको दिखे, आपको चाहे सड़कों में दिखे या फिर व्यवस्था में दिखे, कहीं ना कहीं आपको दिखेगा जरूर।
दिखना चाहिए। अभिषेक, एक बात जो नरेंद्र modi कहते हैं दो हज़ार सैंतालीस, दो हज़ार सैंतालीस है, तो BJP के पीछे एक बड़ी बढ़िया लीडरशिप, सेकंड लीडरशिप तैयार हो रही है, वो चाहे योगी आदित्यनाथ हो या annamalai हो या himanta biswa sarma हो, तो ये चीज तो विपक्ष के पीछे नहीं खड़ा मुझे दिखता है। ये तो बहुत बड़ी तैयारी है संघ की भाई।
बिल्कुल, और ये बात बहुत समझनी पड़ेगी। हम अपने दर्शकों से ये कहना चाहेंगे कि BJP जो भी कर रही है अभी, वो BJP अपने अगले चुनाव की तैयारी कल से शुरू कर देगी। तमिलनाडु के विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू करेगी। BJP जरूर वहां पे चुनाव नहीं जीतेगी, लेकिन एक आवाज उठाने वाले विपक्ष की भूमिका में जरूर हो जाएगी।
बंगाल वाली स्थिति तो जरूर हो जाएगी विधानसभा में।
दूसरी बात ये, इस वीडियो को देखने के बाद हम दर्शकों से चाहेंगे कि एक वीडियो आप जरूर देखिए। आज रात आपको नींद बहुत अच्छी आने वाली है। भारत का exit poll देखकर पाकिस्तान में क्यों मची है तबाही।